Good morning everyone. सो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपना Pampering routine. सो सबसे पहले मैं फ्रेश हो गई और मैंने फेस वॉश कर लिया। उसके बाद मैं फ्रूट्स खाने वाली हूँ क्योंकि रोज़ एक फ्रूट खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं फ्रूट्स अपने लाइफ में और डे टू डे में तो एक फ्रूट खाना ही चाहिए। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पोमोग्रेनेट और ग्रेप्स लिए हैं जो कि दोनों मीठे फल हैं। कोई भी दोनों खट्टे या मीठे फ्रूट्स खाइए क्योंकि अगर आप दोनों एक साथ अलग-अलग फ्रूट्स खाएंगे तो आपके डाइजेशन में प्रॉब्लम हो जाएगी, वो एसिड प्रेजेंट करेंगे आपके स्टमक में और डाइजेशन में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए ऐसे ही फ्रूट्स खाने चाहिए। उसके बाद मैंने सोचा कि आज करेंगे हम क्लीनिंग। वैसे तो रोज़ मैं दो चार चीज़ें करती ही हूँ घर में से। एक होता है मैं सोफे को अच्छे से क्लीन कर देती हूँ, बेड ठीक से लगा देती हूँ, झाड़ू लो रोज़ लगा देती हूँ। तो आज मैंने पहले सोचा पहले सोफ़ा ठीक करते हैं, उसके बाद सारी चीज़ें मैंने सही की। क्लीनिंग से ऐसा होता है कि जब तक मैं पूरा घर ना साफ कर लूँ तब तक मैं खुद की क्लीनिंग नहीं कर सकती हूँ। उसके बाद मैंने प्लांट्स को पानी दिया। सो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, अगर प्लांट्स को पानी नहीं देंगे तो वो पूरे रूखे हो जाएंगे, एकदम मुरझा जाएंगे और कभी-कभी पानी दे के भी मुरझा जाते हैं। सो कोई बात नहीं, वो नए फिर क्रिएट हो जाते हैं, पर पानी और धूप उन्हें दोनों मिलने चाहिए। फिर मैंने ये बालकनी धो ली एंड then मेरा था हेयर वॉश डे। तो आज मैं करने वाली हूँ ऑयलिंग अपने हेयर्स की। मैंने अलग-अलग ऑयल ट्राई करके देखे हैं, बट मैं फिट ट्यूबर को फॉलो करती हूँ और वहाँ से मैंने देखा है कि प्रॉपर इंग्रेडिएंट्स का ऑयल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वहीं से मैंने ऑर्डर किया है। भृंगराज तेल के बारे में मैंने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी है, जो इंग्रेडिएंट्स उनके होते हैं वो बहुत नेचुरल होते हैं, कोई उनमें मिलावट नहीं होती है। तो मैंने इसीलिए ये ऑर्डर किया है। और अच्छे से चंपी करने के बाद ये मेरे बाल एकदम सही हो गए और अच्छे से मैंने पोनी टेल बना ली है ताकि बाल उलझे ना और सही से रहे एकदम। एक घंटे पहले मैंने ऑयलिंग की है, वैसे तो मैं एक दिन पहले करती हूँ, बट ठीक है एक घंटे पहले भी चलेगा। उसके बाद मैंने फेस शेविंग करने वाली हूँ। सबसे पहले मैंने ये क्रीम लगा ली, आप चाहे एलोवेरा जेल लगा सकते हो या शेव करने से पहले कोई भी क्रीम आप यूज़ कर सकते हो। देन मैं ये शेव रेजर यूज़ करने वाली हूँ अपने फेस पे। फेस शेविंग करना मैंने एक दो साल पहले ही स्टार्ट किया था और ये कोई अलग बात नहीं है, मोस्टली आजकल लोग करते हैं। बस लोग करने की वजह से नहीं, आपका फेस बहुत ज़्यादा क्लीन रहता है। जो छोटे-छोटे बाल हो जाते हैं ये सभी के फेस पे रहते हैं, बहुत ज़्यादा नॉर्मल है, बट लोग देखते नहीं है, या फाउंडेशन केक ही हो जाता है या तो फिर क्रीम उठ के दिखने लगती है। तो ये शेव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
मैं हफ्ते में एक बार तो कर लेती हूँ और मैंने ये प्लकर यूज़ किया है जो छोटे छोटे आईब्रो आईब्रोज है, जो छोटे छोटे बाल ज़्यादा हो गए हैं उसको निकालने के लिए। उसके बाद फिर से मैंने ये क्रीम अप्लाई कर लिए है। एंड then हम रेडी करेंगे अपना फेस पैक। मैंने लिया है दही, बेसन और थोड़ा सा हनी और उसमें ऐड करूँगी मैं हल्दी और ये हमारा फेस पैक रेडी हो गया। मैंने अच्छे से इसको लगा लिया। फेस पैक इसलिए कि आज संडे भी है, ऊपर से खुद का फेस का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये मेरा नॉर्मल फेस पैक है, मैं इसको विंटर्स में, समर में, कभी भी संडे या जब मुझे टाइम मिल जाए तब मैं अप्लाई करती हूँ। और थोड़ा सा बच गया था तो मैंने इसको हाथ पे लगा दिया। हनी की प्रॉपर्टीज़ आपको पता ही है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करता है। बेसन जो सारी डर्ट है, टैन है, वो रिमूव करता है। और मैंने फिर फेस वॉश कर लिया और <laughs> ही केम और इसको बस वीडियो में आना था, इसके लिए जानबूझ के आ गया, तो ये वीडियो ऐसे ही शूट हो गया। तो मैंने अच्छे से फेस वॉश कर लिया है। उसके बाद मैं अप्लाई करने वाली हूँ इसके ऊपर क्रीम जो मैंने शूट नहीं कर पाई। देन आज स्किन केयर डे भी है, तो मैंने सोचा जब वैक्स शेव हो ही रहा है तो अपने पैरों को भी शेव करना चाहिए। तो मैं वैक्स नहीं करती हूँ कहीं पे भी, मुझे ऐसे ही नॉर्मली शेव करना पसंद है और मेरा स्टाइल यही है। सबसे पहले मैंने शावर जेल अप्लाई किया, लूफा से अच्छे से मल लिया। उसके बाद फेस तैयार हो गया। फेस तैयार होने के बाद हम करेंगे शेव और बहुत सारा झाग तैयार हो जाएगा। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने बहुत सिंपल ट्रिक्स यूज़ करती हूँ, ज़्यादा कुछ अलग फॉलो नहीं करती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं पार्लर में जाते हैं, हॉट वैक्स कराते हैं, वो भी ठीक है, बट ये लोगों का कहना होता है या पार्लर वाली सो कॉल्ड दीदी कहती हैं कि अगर आप वैक्स शेव करते हो तो आपके बाल जो हैं बहुत ज़्यादा हार्ड आएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं होता, आपके बाल जो रहते हैं वही आते हैं। सो, इसका मतलब ये नहीं कि आप शेव ना करो, सेम बालों की ग्रोथ वैसी ही होती है, हार्ड या सॉफ्ट ये आपके जेनेटिक्स के ऊपर है या तो आपके बालों की ग्रोथ के ऊपर है। तो मैं शेव ज़्यादा प्रेफर करती हूँ और इससे बाल वैसे ही आते हैं जैसे आपके आने चाहिए। जो कि आज हेयर वॉश डे है तो मैंने अवीरा एसेंशियल ओनियन शैम्पू यूज़ करने वाली हूँ। इसके भी सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत नेचुरल है, तो मैंने इसको अमेज़ोन से परचेस किया है। उसके बाद हेयर वॉश हो गया, मैंने हेयर सीरम लगा लिया है और मैं कोई भी हीट वाली चीज़ें यूज़ नहीं करती हूँ बाल को ड्राई करने के लिए। सो सिंपली मैं नेचुरली ड्राई करती हूँ, या तो धूप में खड़े होके या तो नॉर्मली ऐसे ही ड्राई हो जाते हैं। स्किन को पैम्पर कर लेंगे। सो मैं यूज़ करने वाली हूँ द मॉम्स को सनस्क्रीन।
और ये बहुत अच्छी सनस्क्रीन है, जैसे कि मैंने कहा सारे नेचुरल चीज़ें हैं तो मैंने फिट ट्यूबर ही देख के सारी चीज़ें मंगाई हैं। तो मैंने सनस्क्रीन अप्लाई कर लिया, इससे वाइट स्कैन्स प्रोड्यूस नहीं होंगे, अच्छे से ये लग जाएगा और काफ़ी सॉफ्ट सनस्क्रीन है और सारे के सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है इस सनस्क्रीन में। देन मैं हिमालय का मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने वाली हूँ। आप चाहें जो मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना चाहें वो कर सकते हैं, जो आपके फेस पे सूट हो जाएगा। मॉइस्चराइज़र बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डे टू डे रूटीन के लिए। उसके बाद मैं लिप्स को प्लम्प करने के लिए और सॉफ्ट करने के लिए नीविया का लिप बाम लगाने वाली हूँ। और उसके बाद हम लगाएंगे बॉडी लोशन, जो कि हिमालय का सेम मैंने यूज़ किया। मैं हिमालय के तीन प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, बॉडी लोशन, उसके बाद मॉइस्चराइज़र एंड फेस वॉश, तीनों ही हिमालय का ही यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा सूट करते हैं। आज का ये दिन टोटली स्किन केयर पे था और पूरा का पूरा Pampering routine था कि मैं क्या क्या संडे को मोस्टली अपने स्किन का कैसे ध्यान रखती हूँ, फेस का कैसे ध्यान रखती हूँ। तो आप चाहें वो चीज़ें कर सकते हैं फॉलो। और भी ऐसी वीडियोस के लिए subscribe to to my channel.